मोतीपुर गांव में चंदू नाम का आदमी रहा करता था। वो अपनी पत्नी मीना के साथ खुशी से जीवन बिताया करता था। एक बार जब धान की रोपाई चल रही थी, सभी तैयार होकर खेतों की तरफ जाने लगे। चंदू, मैं जा रहा हूं खेत पर, तुम बाद में आ जाना खाना लेके, और भाग्यवान जरा लस्सी भी लेते आना थोड़ा सा। मीना, ठीक है, मैं ले आऊंगी। चंदू खेत में पहुंचता है, थोड़ी देर काम करता है, तभी खेतों की मेढों पर दो आदमी चल रहे होते हैं। उनमें से एक आदमी छाता लेकर चल रहा होता है, जो कि जमींदार करोड़ीमल और उनका मुंशी बाबूलाल होते हैं। बाबूलाल, साहब ये है चंदू, सुना है इसकी फसल बहुत अच्छी निकलती है, इस बार आठ बोरी चावल के लिए इसे बोल देते हैं, गरीब है, दो पैसा कमा लेगा तो दुआ ही देगा। करोड़ीमल, ठीक है बाबूलाल, जाकर इसे बता दो। बाबूलाल, जी मालिक। बाबूलाल, अरे ओ चंदू, सुन तो। चंदू, क्या बात है बाबूलाल भाई? बाबूलाल, जमींदार साहब तुझसे मिलना चाहते हैं। चंदू, मुझसे मिलना चाहते हैं? क्यों? बाबूलाल, अरे वो तेरी फसल खरीदना चाहते हैं, जल्दी जा। चंदू, जी जमींदार साहब। करोड़ीमल, आओ चंदू आओ, सुना है तुम्हारी फसल बहुत अच्छी होती है, क्या इस बार की फसल तुम हमें बेचना चाहोगे? बाजार के दाम से अच्छा दाम दे दूंगा। चंदू, ये तो हमारे लिए खुशी की बात है साहब। करोड़ीमल, तो फिर ठीक है, जिस दिन फसल ठीक से तैयार हो जाएगी हमें बता देना, हम आदमियों को भिजवा देंगे। तुम्हारी फसल काटने में वो सब तुम्हारी मदद करेंगे और तुम्हारे घर पर पैसे भिजवा देंगे। उसके बाद जमींदार चला जाता है। चंदू फिर से खेत में वापस आकर काम करने लगता है। थोड़ी देर बाद मीना वहां आ जाती है। मीना, सुनिए जी, आ जाइए, आपके लिए खाना लेकर आई हूं और हां साथ में लस्सी भी लाई हूं। चंदू, आता हूं। इसके बाद चंदू मीना के पास पहुंच जाता है। चंदू, लाओ लाओ, बड्डी भूख लगी। मीना, हां लीजिए। चंदू, मीना जमींदार जी आए थे, जानती हो उन्होंने क्या? मीना, क्या कहा उन्होंने? चंदू, उन्होंने कहा कि वो हमारी इस बार की फसल खरीदना चाहते हैं और बाजार से अच्छे दाम भी देंगे। मीना, ये तो बड़ी खुशी की बात है, ये सब माता रानी की कृपा से हुआ है, मैं कहती थी ना एक दिन सब ठीक हो जाएगा। चंदू, माता रानी करें ऐसा ही हो। इसके बाद दोनों घर चले जाते हैं। घर जाकर चंदू सो जाता है। चंदू शाम को उठा और घर के आंगन में लगी क्यारी से सब्जियां निकाली। चंदू, मैं ये सब्जी बेचकर आता हूं, ठीक है? मीना, सुनिए, आप समय से आ जाइएगा, रात होने से पहले। चंदू, ठीक है। उसके बाद मंडी में सब्जियां बेचकर वापस आते वक्त एक मछली के ठेले के पास। चंदू, मछली कैसे दे रहे हो भाई? मछली वाला, भाई चंदू सुनो, तुम ये दोनों ले जाओ आर सी हंड्रेड में, मुझे जरा जल्दी घर जाना है। चंदू, ये लो भाई आर सी हंड्रेड्स।